जेडीसीए मामले में आरसीए कमेटी जेडीसीए एडहॉक कमेटी की राह पर चल रही। जयपुर आरसीए की एडहॉक कमेटी भी अब जयपुर क्रिकेट संघ जेडीसीए में बनी एडहॉक कमेटी के रास्ते पर ही चल पड़ी है। नियमानुसार एडहॉक कमेटी को 90 दिन में चुनाव कराने होते हैं, लेकिन मौजूदा कार्यकारिणी के काम को भी कराने की ज़िम्मेदारी इन पर आ गई है। आरसीए की एडहॉक कमेटी ने सत्र 2024-25 के लिए राजस्थान की टीम चयन करने के लिए चयन समिति बनाने के लिए आवेदन मांगे हैं। उधर जेडीसीए में पिछले चार साल से मामला कोर्ट में चल रहा है, इसका अभी तक कोई नतीजा नहीं आया है। ऐसे में जेडीसीए के एडहॉक को प्रत्येक 90 दिन बाद रिन्यू कर दिया जाता है। ये चर्चा अब आरसीए और जेडीसीए के गलियारों में बनी हुई है कि आरसीए भी अब जेडीसीए के रास्ते पर चल पड़ी है। सवाल यह भी है कि जिनका काम चुनाव करवाना है वे अब मैच भी कराएँगे। आरसीए एडहॉक कमेटी ने हाल ही में शेड्यूल भी जारी कर दिया है। इसमें 17 मई में ग्रीष्मकालीन प्रशिक्षण शिविर आयोजित करवाए जाएँगे। इसके बाद कॉल्विन शील्ड करवाई जाएगी। कॉल्विन शील्ड के मैच कराने के लिए करीब दो करोड़ रुपए के बजट की आवश्यकता होती है। सूत्रों की माने तो आरसीए के खाते में महज साठ हजार रुपए की राशि है। ऐसे में ये आयोजन कैसे कराए जाएँगे? आईपीएल का आयोजन भी इस बार क्रीड़ा परिषद ने कराया। इसके बदले में क्रीड़ा परिषद को राजस्थान रॉयल्स की ओर से करीब एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए मिले। वहीं बीसीसीआई की ओर से करीब दो करोड़ रुपए मिलेंगे। अगर ये राशि राजस्थान क्रिकेट संघ को मिलती तो इस तरह के आयोजन कराने में आसानी रहती। सीनियर मैन सिलेक्शन कमेटी आवेदन को 10 रणजी मैच का अनुभव और आवेदन से पाँच साल पहले का रिटायरमेंट होना जरूरी। M junior man selection committee आवेदक को पाँच रणजी मैच का अनुभव और आवेदन से पाँच साल पहले का रिटायरमेंट होना जरूरी। महिला सिलेक्शन कमेटी राजस्थान महिला टीम की सदस्य के आवेदन में पाँच साल पहले का रिटायरमेंट होना जरूरी है। वहीं दूसरी ओर एक चर्चा ये भी है कि आरसीए की एडहॉक कमेटी ने क्रिकेट को सुचारू रखने के लिए क्रिकेट समिति बनाई। इसका अध्यक्ष रतन सिंह को बनाया गया है। इस कमेटी को क्रिकेट एडवाइजरी कमेटी सीएसी बनानी थी, जो कोच व सेलेक्टर्स का चयन करती, उसके बाद स्वतः ही निरस्त हो जाती।